कहते हैं कि कभी तो आसमां से चांद उतरे और जाम हो जाए, कभी तो आसमां से चांद उतरे और जाम हो जाए, आपके नाम की एक खूबसूरत शाम हो जाए। बशीर बद्र साहब की जो लाइनें हैं वो बताती हैं कि कई शामें कई लोगों के नाम पर गुजर जाती हैं। सवाल इसी बात का है कि यदि नाम एक हो तो फिर भी ठीक है, यदि नाम हर शाम बदल रही है तो बर्बादी को कोई रोक नहीं पाएगा। ऐसा ही कहा जाता है मुगल बादशाहों के बारे में जो औरंगजेब के बाद के मुगल बादशाह हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं डिक्लाइन ऑफ मुगल एरा की। बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, महत्वपूर्ण इस नजरिए से है कि यदि आपको डिक्लाइन समझ में आएगा तभी आपको ब्रिटिश एस्टेब्लिशमेंट समझ में आएगा, क्योंकि ये कमजोर शासक जो अपने आप को स्थापित नहीं कर पाए मुगलिया सल्तनत में, यदि वो ताकतवर रहे होते तो शायद जो यूरोप से आई हुई यूरोपियन कंपनीज थी उनको इतना मौका न मिला होता कि वो हिंदुस्तान में अपने आप को एस्टेब्लिश करके हिंदुस्तान पर रूल कर पाते। साथियों, कहानी कहां से शुरू होती है ये समझने के लिए औरंगजेब की मृत्यु को समझना जरूरी है, और औरंगजेब की मृत्यु को समझने के लिए यह जानना जरूरी है कि औरंगजेब ने मुगलिया सल्तनत के एम्पायर को बढ़ाते समय कहां तक एक्सटेंड किया था और क्या कारण रहे कि वो आगे चल करके बादशाहों ने संभाला नहीं। आप देख सकते हैं हमारे स्क्रीन पर कुछ इमेजेज आपको नजर आ रही है जिसमें ऐसा लग रहा है कि मुगल बादशाह अपनी जिंदगी की सबसे हसीन दिनों को एंजॉय कर रहे हैं। डेफिनेटली ऐसा ही कहा जाता है। आप पढ़ेंगे मोहम्मद शाह के बारे में जिन्हें इतिहासकारों ने रंगीला का नाम दिया, और मैं आपको बार-बार बताता हूं कि मैक्स वेबर जैसा व्यक्ति भी लिखता है कि यदि आप एडमिनिस्ट्रेटर हो, आप एक शासक हो, तो आप लग्जरियस लाइफ को पसंद ना करें, भोग और विलासिता के जीवन में आपका भरोसा नहीं होना चाहिए। ऐसे में यदि हर शाम आप किसी के नाम गुजार रहे होंगे, शराब और शबाब की दुनिया होगी, तो इन हालातों में आपका शासन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और इसी का परिणाम देखने को मिलता है कि औरंगजेब के मरने के बाद मुगलिया सल्तनत टूट करके बिखर जाती है, और इसी टूटने और बिखरने के क्रम में बाकी कंपनियों को मौका मिलता है और वो अपने आप को एस्टेब्लिश करते हैं, जिसे आप आधुनिक भारत के इतिहास के नाम से पढ़ते हैं, जो आपकी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हिस्सा है। तो इस छोटे से लेक्चर में आप इस समझेंगे कि कौन-कौन से मुगल बादशाह थे, उनके बारे में क्या कहानियां हैं और उन कहानियों से आपकी परीक्षाओं में क्या प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए शुरू करते हैं। बहुत ही बेहतरीन सा टॉपिक है। टॉपिक यह है कि मुगल साम्राज्य का पतन कैसे हो रहा है। इसे हम आधुनिक भारत के इतिहास में इसलिए रख रहे हैं कि आधुनिक भारत के इतिहास की जड़ें यहीं पर हैं। जिसे आप आधुनिकता कहते हैं, मोटे तौर पर वो एक बदलाव है जहां पर हमने भारत में मुगल सल्तनत के कल्चर को छोड़ करके अंग्रेजियत के संस्कारों को ग्रहण करना शुरू किया था। वही आधुनिकता का बदलाव क्रम आपको दिखाई देता है। अर्थात यदि हम बात करें तो मोटे तौर पर सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक, जिसे प्लासी टू पार्टीशन भी कहा जाता है इतिहास में, उसे लोग आधुनिक भारत के नाम से पढ़ते और पढ़ाते हैं, लेकिन मेरा ऐसा मानना है किसी चीज को समझने के लिए उसके जड़ में जाना बड़ा जरूरी है। क्योंकि अंग्रेज तो 1600 ईस्वी में ही आ गए थे और 1600 में अकबर बैठा हुआ था शासन में। अकबर की मुगलिया सल्तनत की जो आर्मी थी वो बहुत मजबूत थी। आपको पता है मनसबदारी प्रणाली पर मुगली आर्मी काम कर रही थी। It was not easy to challenge the Akbar, but ऐसा क्या हुआ कि इतनी मजबूत आर्मी जो हिंदुस्तान पर राज कर रही थी, जो मुगलिया आर्मी थी, मुगलिया सेना थी, वो देखते ही देखते किस प्रकार से खत्म हो जाती है और दक्कन तक फैला हुआ मुगल सल्तनत दिल्ली के लाल किले में सिमट जाता है। दिल्ली के लाल किले से चांदनी चौक तक के जो रास्ते हैं, यदि वो गुलजार हैं तो बादशाह को लगता है कि हम बादशाह हैं, इसके पीछे कोई ना कोई तो कारण होगा। और ऐसे कौन से बादशाह थे जिनको मौका मिला फिर भी वो अपने आप को प्रूफ नहीं कर पाए। ये सारी बातें इस लेक्चर में हमें करनी है। तो जड़ें हैं आधुनिक भारत की, लेकिन उससे पहले मैप समझेंगे। मैप समझना बहुत आवश्यक है। देखिए ध्यान से मैप समझिएगा, फिर उसके बाद और बातें होंगी। ये 1526 में जो बाबर पानीपत के पहले युद्ध में अटैक करता है और इब्राहिम लोदी को मारता है। इब्राहिम लोदी को मारने के बाद पानीपत का जो पहला युद्ध जीत करके बाबर आता है, तो आप सबको पता है कि उसे दिल्ली चाहिए थी। दिल्ली का भरा हुआ खजाना जब बाबर को मिलता है तो बाबर समझ जाता है कि अब काबुल की गरीबी दूर हो जाएगी, क्योंकि गंगा यमुना के दोआब में आप देखिएगा जरा ध्यान से, जहां पर मैं मार्कर को ड्रॉ कर रहा हूं, बाबर के द्वारा जीता गया क्षेत्र काबुल से लेकर के दिल्ली तक मुगलिया सल्तनत की नींव रखता है। भारत में एक मजबूत साम्राज्य को स्थापित करने के उद्देश्य से बाबर लगातार चार युद्ध लड़ता है और चारों में जीत प्राप्त करता है। लेकिन 1530 में बाबर की मृत्यु ने हुमायूं को बादशाह बनने का मौका दिया और हुमायूं जब बादशाह बनता है तो बंगाल तक एक्सटेंड करता है। हुमायूं के साथ अपनी अलग चुनौतियां थीं। आप मध्यकालीन भारत में हुमायूं को मैंने पढ़ाया होगा तो वहां पर आप पढ़ेंगे, समझेंगे, देखेंगे। लेकिन हुमायूं चुनौतियों से लड़ते हुए जब बैटल ऑफ सरहिंद के बाद, बैटल ऑफ मछीवाड़ा के बाद एक साढ़े तेरह वर्ष के बच्चे को, जिसका नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, हिंदुस्तान की तख्त देता है, तो अकबर वहां से पीछे नहीं हटता है। अकबर मुगलिया सल्तनत को बढ़ाने के लिए हर वो प्रयास करता है जो एक बादशाह को, एक शासक को करना चाहिए। और अकबर ने मुगलिया सल्तनत को आप देख सकते हैं कि यहां तक एक्सटेंड कर दिया। अकबर ने मुगलिया सल्तनत के प्रशासन को, मुगलिया सल्तनत के खजाने को, मुगलिया सल्तनत के अंदर भारतीय समाज को सुदृढ़ करने की कोशिश की। उसकी अपनी पॉलिसी थी, रिलीजन को लेकर के सेकुलरिज्म की पॉलिसी थी, राजपूतों को लेकर के मैरिज पॉलिसी थी, लैंड रेवेन्यू को लेकर के दहसाला सिस्टम था। इन तमाम प्रयासों से अकबर ने कंसोलिडेट किया मुगलिया सल्तनत को और आप देख सकते हैं कि यहां तक एक्सटेंड कर दिया।
अकबर के बाद अकबर का बेटा जहांगीर और उसके बाद शाहजहां। जहांगीर से हम कह सकते हैं कि जहांगीर ने कुछ बहुत एक्सटेंशन तो नहीं किया, लेकिन शाहजहां ने उधर कांधार और इधर दक्कन दोनों को जीत लेने की जो आकांक्षा अपने मन में रखी थी, उस प्रयास में शाहजहां ने दक्कन में कई प्रयास किए और शाहजहां का बेटा औरंगजेब उसने मुगलिया सल्तनत को दक्कन में यहां तक बढ़ा दिया। आप देख सकते हैं जहां पर मैं ये ग्रीन लाइन और ब्लू लाइन दोनों एक साथ ड्रा कर रहा हूं, यहां तक औरंगजेब ने बढ़ा दिया। खास बात यह थी कि सोलह सौ अट्ठावन में मुगलिया तख्त पर बैठा हुआ औरंगजेब ये मान के चल रहा था कि हमें दरबार को मस्ती और शराब और शबाब की तरफ नहीं ले जाना है, एक ताकतवर रूल करना है, एक शासन करना है और मुगलिया सल्तनत को बढ़ाना है। दरबार बिल्कुल सूना कर दिया, मौज मस्ती मुजरा डांस सब बंद और केवल और केवल तलवार का शासन होगा। इस्लाम को आगे बढ़ाएंगे, इस उद्देश्य के साथ औरंगजेब ने शासन करना शुरू किया और यहां तक बढ़ा दिया। इसमें समझने वाली बात यह थी कि यदि किसी चीज को जब आप बहुत ज्यादा स्ट्रेच करोगे, बहुत ज्यादा टाइट करोगे, तो उसके टूटने की संभावना भी बहुत ज्यादा है। ऐसे में ही क्या होता है कि इस मुगलिया सल्तनत को आगे बढ़ाने के चक्कर में जो यहां मराठों से फाइट होती है दक्कन में, इस फाइट में मुगलिया सल्तनत का खजाना कमजोर हो जाता है और वो इतना कमजोर हो जाता है कि औरंगजेब के मरने के बाद जो मनसबदार हैं या जो बड़े पदों पर बैठे हुए लोग हैं, वो अपने आप को कमजोर शासकों के सामने इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करने में थोड़ी भी हिचक नहीं करेंगे और समय आते ही वो अपने आप को नवाब डिक्लेयर कर देंगे और इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। बादशाह सिर्फ नाम मात्र का रह जाएगा और बाकी सारा काम जो नवाब होंगे वो अपने हिसाब से करेंगे। तो कहानी शुरू होती है सत्रह सौ सात से। सत्रह सौ सात में किसकी मृत्यु होती है? सत्रह सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु होती है। हम उसकी मृत्यु से आगे बढ़ें उससे पहले मैं एक स्ट्रक्चर आपको बता दूं जिससे कि आपको मेडिवल हिस्ट्री से modernhistory के इस लेक्चर का कनेक्शन स्टेब्लिश हो पाए। अभी तक आपने ये समझा कि पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर के पंद्रह सौ, माफ करिएगा, पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक के टाइम पीरियड को हम ये समझते हैं कि ये टाइम पीरियड जहां पर मुगल बादशाह के रूप में रहेंगे, क्योंकि बाबर पहली बार बादशाह की उपाधि धारण करेगा। मिर्जा जो उसके पूर्वजों की उपाधि है उसे छोड़ करके बादशाह की उपाधि शुरू हो गई हिंदुस्तान में। और अठारह सौ सत्तावन में आप पढ़ेंगे कि अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों ने रंगून यानी कि बर्मा भेज दिया। तो यहां तक हम जो मुगल एरा है इसको समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दो हिस्सों में बांटेंगे। पहला हिस्सा यह होगा जिसे हम मुगल काल कहते हैं, जिसमें मुगलिया सल्तनत लगातार बढ़ती जा रही है। एक मजबूत शासन बाबर के द्वारा जो शुरू हो रहा है वहां से चल करके औरंगजेब तक लगातार ये बढ़ रहा है। वहीं सत्रह सौ सात में जब औरंगजेब की डेथ हो जाती है, ये डेथ जो है वो पॉइंट ऑफ चेंज है, पॉइंट ऑफ चेंज है और इस पॉइंट ऑफ चेंज के बाद जो 1707 से अठारह तक का मुगल काल है, इसको हम लोग उत्तर मुगल काल कहते हैं, लेटर मुगल काल भी कह सकते हैं, लेटर मुगल काल। तो मुगल पीरियड को दो हिस्सों में बांट दिया, 1526 से लेकर के 1707 तक एक हिस्सा और दूसरा हमने बांट दिया 1707 टू 1857 तक। आइए एक क्रोनोलॉजी को समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्रोनोलॉजी को समझने के लिए आवश्यक है कि आप देखें कि बाबर जो आ रहा है ये 1530 तक रहता है, उसकी मृत्यु हो जाती है 1530 में। इसके बाद हुमायूं 1530 से 1540 तक रूल करता है। 1530 से 1540 तक हुमायूं जो रूल कर रहा है उसके सामने एक बहुत बड़ा संघर्ष किसका है? एक बहुत बड़ा संघर्ष है शेरशाह सूरी का। और याद रहे कि शेरशाह सूरी जो है ये मुगल नहीं है, ये अफगान है। जब ये हुमायूं को बैटल ऑफ बिलग्राम या बैटल ऑफ कन्नौज के बाद हिंदुस्तान छोड़ने पर मजबूर कर देता है तो 1540 में हुमायूं का शासन होता है, माफ करिएगा शेरशाह का शासन होता है। इसका मतलब अफगान रूल स्टेब्लिश होता है। क्या स्टेब्लिश होता है? अफगान रूल। यहां पर बहुत अलर्ट होने की जरूरत है कि हिंदुस्तान में पहला अफगान रूल नहीं, इससे पहले जो लोधियों का शासन था दिल्ली सल्तनत में वो भी अफगान रूल ही था। तो याद रखिएगा ये शेरशाह द्वारा स्टेब्लिश किया गया अफगान रूल हिंदुस्तान में दूसरा अफगान रूल है। 1540 में देश छोड़ करके भागा हुआ हुमायूं अपने संघर्ष के दिनों में इश्क करता है। शायद इश्क वैसी ही है जो मोहब्बत करीबी में, संघर्ष में बहुत जल्दी हो जाती है क्या, ऐसा लगता है कई बार ऐसे हालातों को देख करके। और उसी इश्क से जो बीवी मिलती है उसे, उसी बीवी से एक बच्चा पैदा होगा जिसका नाम होगा जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। और हिंदुस्तान के बादशाह हुमायूं को बार-बार ये मन में आएगा कि ये अकबर जो हमने एक पुत्र पैदा किया है इसे हम विरासत में क्या देंगे। ऐसे में आवश्यकता पड़ती है हुमायूं के मेंटर बैरम खान की। बैरम खान कहते हैं कि एक बार फिर से अपनी सेना को संगठित किया जाए, वक्त आ चुका है हिंदुस्तान को दोबारा से जीत लेने का। और ऐसे में शेर शाह सूरी के 1545 में कलिंजर के फोर्ट पर बम ब्लास्ट के कारण मृत्यु होने के बाद सूरी डायनेस्टी के जो शासक हैं वो बहुत स्ट्रांग नहीं है और वक्त आ गया 1555 का। 1555 में हुमायूं सरहिंद में युद्ध लड़ता है और हिंदुस्तान को दोबारा से जीत लेता है। 1555 से लेकर के 56 तक हुमायूं जिंदा रहता है और 1556 में शेरे मंडल लाइब्रेरी की सीढ़ियों से लुढ़कते हुए हुमायूं के हेड इंजरी के कारण हुमायूं की मृत्यु हो जाती है।
इसी बीच 15 अक्टूबर 1542 को पैदा हुआ अकबर अब लगभग साढ़े तेरह वर्ष का हो चुका है। लाहौर का सूबेदार या गवर्नर आप कह सकते हैं, उसे मृत्यु की सूचना जब मिलती है तो कहा जाता है कि अब आपको हिंदुस्तान का बादशाह बनना है। इंटरेस्टिंग फैक्ट यह है कि साढ़े तेरह वर्ष की उम्र में आपसे यदि कहा जाए कि आप बादशाह बनोगे तो आपके हाथ से तलवार कैसे चलेगी या निर्णय आप कैसे लेंगे, बड़ा कठिन परिस्थिति आपके सामने आ सकती है। ऐसे में भी बैरम खान की मदद से हिंदुस्तान के बादशाह अकबर का कलानौर में राज्याभिषेक होता है। याद रहे, फरवरी 1556 में उसका राज्याभिषेक होता है और जब वो हिंदुस्तान की दिल्ली की तरफ आगे बढ़ता है तो उसके सामने एक चुनौती थी और वो चुनौती थी हेमचंद्र उर्फ हेमू के नाम की, जो कि अफगानियों का सेनापति था। हेमचंद्र के सामने जो समस्या थी वो समस्या ये थी कि उसे अकबर को हिंदुस्तान के तख्त पर नहीं बैठने देना था। ऐसे में उसने अकबर को चैलेंज किया और आप पढ़ते हैं कि 5 नवंबर 1556 को सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत होता है, जिसमें हाथी पर बैठे हुए हेमू को आंख में तक, आंख में सीधे जाकर के तीर लगती है और माना जाता है, इतिहासकारों ने लिखा है कि इस युद्ध में अकबर का भाग्य साथ दे रहा था और हेमू का दुर्भाग्य साथ दे रहा था। एक बहुत बड़ी सेना और एक बहुत बड़ी हिम्मत लेकर के भी हेमू हार गया और अकबर की जीत हुई और इस प्रकार से अकबर हिंदुस्तान के बादशाह के रूप में दिल्ली के तख्त, आगरा के तख्त पर बैठता है। आगरा के तख्त पर बैठा हुआ अकबर अब धीरे धीरे बड़ा हो रहा है। साढ़े तेरह वर्ष का बच्चा धीरे धीरे अट्ठारह वर्ष का होगा, वक्त आ जाएगा लगभग 1560 का। उसके मेंटर बैरम खान जो बार बार इंटरफियर कर रहे थे अकबर की पॉलिसी में, उनको वो कहता है कि आप ऐसा ना करिए। बावजूद उसके 1561 में जाकर के बैरम खान से युद्ध लड़ना पड़ता है अकबर को और वहीं से अकबर अपने आप को एक इंडिपेंडेंट रूलर के रूप में स्टैब्लिश करने की कोशिश करता है और मुगलिया सल्तनत को बढ़ाने के लिए वो हर संभव प्रयास करता है जो एक बादशाह को करना चाहिए और अकबर ने वो करना शुरू किया। राजपूतों से मैरिज पॉलिसी के माध्यम से राजपूतों को उस क्षेत्र में राजा बने रहने का अधिकार देने के साथ ही उनके साथ अच्छे संबंध बनाना, गुजरात को जीतना, बंगाल को जीतना, मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत करना, सेकुलरिज्म की पॉलिसी को लेकर के चलना, इबादत खाने को बनवाना, इबादत खाने के साथ साथ दीन इलाही का कॉन्सेप्ट लेकर के आना, ये सब अकबर को काफी ऊंचाई पर ले जाता है और एक लंबा शासन, लगभग उनचास वर्षों का शासन करते हुए 1605 में अकबर की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद शासन मिलता है उसके बेटे शाहजादे सलीम को, जिसको बड़ी मिन्नत से अकबर ने शेख सलीम चिश्ती की कुटिया से प्राप्त किया था।
कहते हैं कि जब इंसान के ऊपर शराब और शबाब का नशा चढ़ता है तो उसे उसके सामने कुछ और दिखाई नहीं देता है। इश्क में डूबा हुआ जहांगीर, जिसका नाम सलीम भी था, उसे लगता है कि शराब पीना, अफीम पीना ये बादशाह की बादशाहत है। और बड़ी बात यह थी कि अकबर ने इतना कुछ कर दिया था कि अब जहांगीर को बहुत ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता भी नहीं थी। ऐसे में जहांगीर को मुगलिया सल्तनत की कमान हाथ में आती है और 1605 के आगे वो बढ़ाना शुरू करता है। पेंटिंग को प्रमोट करना, चित्रकला को बढ़ावा देना, कबूतर उड़ाना, और भी जो बादशाहों की अपनी बादशाहत रही है उसमें आराम से जहांगीर अपना काम करता है। 1627 में उसकी मृत्यु हो जाती है। आप जानते हैं कि उसका बेटा शाहजहां अपने प्यार के लिए पूरी दुनिया में आज भी प्रसिद्ध है। अर्जुमंद बानो बेगम उर्फ मुमताज महल के नाम से प्रसिद्ध उसकी बीवी, जिसकी याद में उसने ताजमहल बनवा दिया। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसा बादशाह मुगलिया सल्तनत को किस तरीके से ऊंचाई पर ले जा रहा होगा। लेकिन उसका बेटा जो औरंगजेब था, तलवार के दम पर शासन प्राप्त करता है, क्योंकि बड़ा बेटा तो दारा शिकोह था। औरंगजेब ने तलवार के दम पर शासन प्राप्त कर लिया और कहा कि डांस, गीत, मुजरा, शराब, शबाब सब बंद, जुआ बंद, अब होगा साम्राज्य विस्तार। और ध्यान दीजिएगा, साम्राज्य विस्तार तो हो, लेकिन खजाने में क्या इतनी ताकत है कि यदि आर्मी पर आप उतना खर्च करेंगे तो आपका खजाना टूटेगा नहीं, खाली नहीं होगा। इसे कहते हैं वार एनालिसिस। यदि वार एनालिसिस किए बिना आप युद्ध में कूद गए, for example if you are targeting the UPSC CSE prelims and you have only six attempt if you belong to general category, और थोड़ी सी पॉलिटी, थोड़ी सी हिस्ट्री पढ़ी और कूद गए, पहले अटेम्प्ट में फेल हो गए, तो पहली तीर आपकी कहां चली गई? हवा में चली गई। For that point of view you must learn from the history कि हमें कब क्या स्टेप लेना चाहिए, ये बहुत सोच समझ के आपको आगे बढ़ना चाहिए जिंदगी में। इसीलिए आपको इतिहास पढ़ाया जा रहा है कि आप समझें। फिलहाल औरंगजेब मुगलिया सल्तनत को आगे बढ़ाता है और इसको अच्छा खासा संघर्ष करना पड़ता है। उस संघर्ष में मुगलिया सल्तनत कमजोर होती है, औरंगजेब की मृत्यु होती है और शुरू होता है इसके बाद के शासकों का क्रम। तो एक तो प्रश्न आपकी परीक्षा में इसके बाद के शासकों के क्रम से क्रोनोलॉजी पूछी जाती है कि आप ये बता दीजिए कि कौन सा शासक इसके बाद आया और कौन सा इसके इसके बाद आया। दूसरा इससे हिस्सा ये पूछा जाता है कि किस बादशाह को क्या टाइटल दी गई थी, उपाधियां क्या दी गई थी, और किस बादशाह के शासनकाल में क्या अंग्रेज या फ्रांसीसी क्या काम कर रहे थे, तो उधर से भी क्वेश्चन को आपस में जोड़ा जाता है। देखिए, शासकों के नाम है यहाँ पर सबसे पहले मोहम्मद मोहम्मद आजम शाह। मोहम्मद आजम शाह का टाइम पीरियड 1707 से लेकर के 1707 यानी मार्च से लेकर के जून तक है। बड़ा शॉर्ट टाइम पीरियड है। शॉर्ट टाइम पीरियड वाले किसी शासक से हम बहुत उम्मीद नहीं कर सकते हैं। इसके बाद मोहम्मद मुअज्जम। मोहम्मद मुअज्जम के बारे में आपको याद रखना है कि इन्हें शाह बेखबर कहा गया। क्या कहा गया? शाह ए बेखबर। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया और मोहम्मद मुअज्जम ही बहादुर शाह प्रथम थे, ये भी याद रखिएगा। इनका टाइम पीरियड आप देख सकते हैं 1707 से 1712 तक का है। इसके बाद जो बादशाह आया, जहांदार शाह आया। इतिहासकारों ने इसे लंपट मूर्ख कहा, यह आपकी परीक्षाओं में बार बार पूछा गया है। लंपट मूर्ख कहा जहांदार शाह को, और मार्च 1712 से लेकर के 1713 तक ये रहा। इसके बाद फर्रुख सियर आया। फर्रुख सियर को इतिहासकारों ने घृणित कायर कहा। तो मैं आपको बताता हूं कि ये तीन फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, शाह बेखबर, लंपट मूर्ख और घृणित कायर। 1713 से लेकर के 1719 तक फर्रुख सियर रहा। इनके टाइम पीरियड पर क्या महत्वपूर्ण काम इन्होंने किए हैं वो हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन पहले क्रोनोलॉजी को समझना है। फिर अभी इसी लेक्चर में आप देखेंगे आगे कि वो क्या कर रहे थे। इसके बाद रफी उद रफी उद्रजात या रफी दौराजात, ये फरवरी से लेकर के जून 1719 तक रहता है। इसके बाद आप देखेंगे शाहजहां सेकेंड, रफी उद्दौला जिसे कहा गया है उसका नाम शाहजहां सेकेंड भी होगा। जून से लेकर के सितंबर 1719 तक ये रहता है। इसके बाद आते हैं रोशन अख्तर, जिन्हें मोहम्मद शाह भी कहा गया और इतिहासकारों ने इन्हें टाइटल दिया रंगीला। एक लंबा टाइम पीरियड ये रूल करेंगे, 1719 से लेकर के देख सकते हैं 1748 तक का टाइम पीरियड है मोहम्मद शाह रंगीला का। इसके बाद अहमद शाह, अहमद शाह के बाद आप देख सकते हैं अजीजुद्दीन आलमगीर द्वितीय। ये पीडीएफ विथ एनोटेशन आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे ओपन करके दोबारा से भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और इसके बाद बात आती है शाहजहां तृतीय की, जिसे मोही उल मिल्लत कहते हैं, सत्रह सौ उनसठ से लेकर के और 1760 तक। साथियों अब बात आती है अली गौहर की, जिसका नाम शाह आलम सेकंड है। अगेन बहुत महत्वपूर्ण नाम शाह आलम सेकंड, अक्टूबर 1760 से लेकर के जुलाई 1788 तक, और बीच में जुलाई से लेकर के अक्टूबर तक जो शासक है वो है शाहजहां चतुर्थ, लेकिन उसके बाद फिर यही अली गौहर शाह आलम सेकंड आ जाता है और 1788 से लेकर के 1806 तक, यानी कि बहुत लंबा टाइम पीरियड आप देख सकते हैं यहां से। इसलिए शाह आलम सेकंड से सवाल पूछा ही जाएगा आपकी परीक्षा में निश्चित रूप से। इसके बाद अकबर शाह सेकंड, अकबर शाह सेकंड आप देख सकते हैं 1806 से लेकर के 1837 तक एक बहुत लंबा टाइम पीरियड, और अगेन आ गए बहादुर शाह सेकंड 1837 से अठारह सौ सत्तावन तक। तो ये क्रोनोलॉजी हो गई लेटर मुगल की, आपसे बार बार पूछा जाता है। दो स्लाइड्स पर हमने क्रोनोलॉजी आपको बता दी।
अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जनाब ये जो मुगल बादशाह थे इन्होंने क्या किया। तो सबसे पहले हम बात किसकी करेंगे? मोहम्मद मुअज्जम की, जिसको हम शाह बेखबर कह रहे थे या बहादुर शाह प्रथम कह रहे थे। तो बहादुर शाह प्रथम क्या थे? शाह बेखबर थे। इनके बारे में जरा समझिएगा। कहा जा रहा है कि पैंसठ वर्ष की अवस्था में बादशाह बना। तो जब ये पैंसठ वर्ष की अवस्था अवस्था में बादशाह बनेगा तो पैंसठ वर्ष में एम्बिशन बहुत ज्यादा नहीं रह जाएगा, साम्राज्य विस्तार हो या कुछ भी हो। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे महत्वाकांक्षाएं घटने लगती हैं, ऐसा माना जाता है। तो इसकी जो पॉलिसी होगी वो कैसी होगी? लिबरल होगी, adopted liberal and peaceful policy. इसके अलावा खफी खान जो इतिहासकार था, खफी खान ने इसको शाह बेखबर कहा। और ध्यान से समझने वाली बात है कि इसने जजिया की वसील, वसूली को समाप्त कर दिया। औरंगजेब ने, देखिए पहले अकबर ने जजिया को समाप्त किया था, फिर अकबर के ऊपर प्रेशर आया, अकबर ने दोबारा लगाया, फिर अकबर ने समाप्त किया। जहांगीर शाहजहां ने इसको री इंपोज नहीं किया, औरंगजेब ने दोबारा से जजिया को री इंपोज कर दिया। औरंगजेब के मरने के बाद यहां पर फिर से जजिया को समाप्त किया जा रहा है, लेकिन अभी जजिया पूर्णतः समाप्त नहीं है। जजिया अभी मोहम्मद शाह रंगीला पूर्ण, पूर्ण रूप से समाप्त करेगा। जजिया क्या है? वह टैक्स जो नॉन मुस्लिम्स को देना पड़ता था, ठीक है। इसकी मृत्यु हो जाती है फरवरी 27 1712 को एक सिख अभियान में बंदा बहादुर का विरोध करते हुए। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ध्यान रखिएगा। एक सिख अभियान में बंदा बहादुर का विरोध करते हुए मोहम्मद मुअज्जम की या फिर बहादुर शाह प्रथम की मृत्यु हो जाती है। तो इनका चैप्टर समाप्त हो जाता है। इसके बाद शुरू हो जाता है जहांदार शाह का। जहांदार शाह देखिए एक साल का टाइम पीरियड है तो कुछ बहुत देखने को तो नहीं मिलेगा, लेकिन इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि वह बहुत भ्रष्ट और अनैतिक था। He was very corrupt and immoral. और इसका शासनकाल नर्तकियों तथा गीतकारों के लिए अधिक अनुकूल था। मैंने क्या कहा कि अब ये जो बादशाह हैं इनकी रंगीनियां बढ़ेंगी और इन्हीं रंगीनियों में आप देखेंगे मुगलिया सल्तनत टूट करके बिखर जाएगी। नर्तकियों और गीतकारों के लिए अनुकूल है क्योंकि बादशाह खुद ही इंटरेस्ट ले रहा है बहुत ज्यादा। इसने आमेर के राजा सवाई जय सिंह को मिर्जा की उपाधि दी। ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा कि सवाई जय सिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी, तो आंसर आप करेंगे जहांदार शाह, क्योंकि मिर्जा तो आप जानते हैं कि बाबर के पूर्वजों की उपाधि थी, यानी कि जो मुगलों की उपाधि समरकंद में और काबुल में थी वो उपाधि किसको दी गई? सवाई राजा जय सिंह को। आगे बढ़ते हैं। इसने मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि दी, महाराजा की। तो अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि और सवाई राजा जय सिंह को मिर्जा की उपाधि किसने दी? जहांदार शाह ने। इसके बाद नाम आता है farrukhsiyar का, बहुत महत्वपूर्ण नाम, क्योंकि अब यहां से आपने पढ़ा कि इसे घृणित कायर कहा जा रहा है। घृणित कायर क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि अब मुगलिया सल्तनत में जो बादशाह हैं वो पपेट गवर्नमेंट, मतलब बनाए गए बादशाह होंगे, कोई किंग मेकर होगा वो राजा बना रहा है। तो जब किंग मेकर किंग बना रहा है तो किंग कभी ताकतवर नहीं हो सकता है, क्योंकि किंग मेकर ऑलरेडी उससे ज्यादा ताकतवर है। इसे दो सैयद बंधु अब्दुल्ला खान तथा हुसैन अली खान का समर्थन प्राप्त था। तो आपकी परीक्षा में नाम पूछा जाता है कि जो सैयद बंधु थे उसमें कौन-कौन थे, तो अब्दुल्ला खान तथा हुसैन अली खान, ये दो नाम याद रखिएगा। इसके समय काल में सिख नेता बंदा बहादुर की हत्या हो गई। बहुत इंपॉर्टेंट है, बंदा बहादुर की हत्या हो गई किसके शासनकाल में? फर्रुखसियर के शासनकाल में। और यहीं से समझना है कि बालाजी विश्वनाथ के साथ दिल्ली की संधि हुई 1719 में। ये वो टाइम पीरियड है जब बालाजी विश्वनाथ अपने पीक पर लेकर के चल रहे हैं मराठा साम्राज्य को। जब मराठा आप पढ़ेंगे तो उसमें आप समझेंगे कि पेशवा का ताकत मराठा में दिखता है, और यही वो पॉइंट है जहां से मराठों को अब लगना शुरू हो जाएगा 1730-40 के बाद से कि शायद हम पूरे हिंदुस्तान पर कंट्रोल कर लेंगे। लेकिन 1761 में पानीपत के तीसरे युद्ध में हुई मराठों की हार ने यह तय कर दिया कि हिंदुस्तान पर मराठा रूल नहीं होगा। काफी अहम पॉइंट था वो हिंदुस्तान के इतिहास में आप पढ़ेंगे, लेकिन याद रखिएगा आगे क्या कहा जा रहा है कि अजीत सिंह ने अपनी पुत्री का विवाह फर्रुखसियर से किया था। ठीक है, नेक्स्ट, सैयद बंधुओं ने बालाजी विश्वनाथ व अजीत सिंह की मदद से फर्रुखसियर की हत्या करवा दी। मैंने क्या कहा था, यदि किंग बनाएंगे किसी को और वो आप वाली नहीं करेगा तो आप उसको डिफीट कर देंगे, हटा देंगे, ये प्रकृति का नियम है। यदि किंग आपने बनाया है तो उसे आपके हिसाब से उसे करना पड़ेगा, ऐसा ही होता है। यदि थोड़ा और समझा जाए तो 1715 में फर्रुखसियर बीमार हो गया और एक सर्जन जिसका नाम क्या था, William Hamilton, East India Company की मदद से उपचार किया और उससे प्रसन्न होकर कंपनी को एक फरमान जारी कर दिया गया। तो ये तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा कि फर्रुखसियर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को एक फरमान जारी किया था। फरमान का मतलब था फ्री ट्रेड परमिट, यानी कि बिना टैक्स दिए आप व्यापार कर सकते हो। अब देखिए यहीं से वो दौर है कि जब अंग्रेज व्यापारियों को बिना टैक्स दिए व्यापार करने का मौका मिलेगा तो वो हिंदुस्तान के व्यापारियों को कंपटीशन में बहुत पीछे छोड़ देंगे, हिंदुस्तान की डोमेस्टिक इकोनॉमी बर्बाद होने लगेगी और ब्रिटेन की इकोनॉमी फलने फूलने लगेगी। यहीं से ब्रिटिश इकोनॉमिक पॉलिसी का रियल चेहरा सामने निकल करके आना शुरू होता है कि वो क्या चाहते हैं। यदि यूपी का आप एग्जाम दे रहे हैं तो वहां पर एक सवाल और पूछा जा सकता है कि जो उत्तर प्रदेश का फर्रुखाबाद है वो किस मुगल बादशाह के नाम पर रखा गया है, तो आंसर याद रख, रखेंगे आप, फर्रुखसियर के नाम पर रखा गया है। ठीक है, शाहिद मरहूम भी कहा गया इसको अन्य नाम से। तो फर्रुखसियर के बारे में आपको इतनी बातें जाननी है जो मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं मोहम्मद शाह, जिसे इतिहासकारों ने क्या कहा, रंगीला। ध्यान से समझना कि फर्रुखसियर के टाइम पर ही सैयद बंधु इतने ताकतवर हो गए थे कि आने वाले बादशाह जो भी बनेंगे वो पपेट बनेंगे, क्योंकि एक तरफ सैयद बंधु, एक तरफ अजीत सिंह, एक तरफ बालाजी विश्वनाथ की जो अलायंस है, जो ताकत है, वो मुगल बादशाहों को पपेट बनाने के लिए सफिशियंट है। और ऐसे में मुगल बादशाह अब सिकुड़ते जा रहे हैं और वो दिल्ली के लाल किले से चांदनी चौक तक के गुलजार रोशन गलियों को ही अपनी बादशाहत समझते हैं। ऐसे में अब इंडिपेंडेंसी का दौर आएगा और मोहम्मद शाह को तो इतिहासकारों ने रंगीला की टाइटल दी थी। इसका मतलब है कि इसके शासनकाल में रंगीनियां अपने चरम पर पहुंच रही हैं। जब बादशाह इतना रंगीन है तो नवाब अपने आप में इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। अवध, हैदराबाद, भरतपुर, मथुरा, बंगाल, ऐसे तमाम क्षेत्र होंगे जो अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करेंगे और एक राज्य के रूप में सामने आ जाएंगे। आइए समझते हैं, ये सारे स्वतंत्र राज्य बन गए। इंडिपेंडेंट स्टेट वाले लेक्चर में हमने आपको बताया कि बंगाल मुर्शिद कुली खान ने स्टैब्लिश किया, अवध शहादत खान ने स्टैब्लिश किया, हैदराबाद निजामुल मुल्क ने स्टैब्लिश किया, बदन सिंह ने मथुरा और भरतपुर को स्टैब्लिश किया। और इसी के टाइम पीरियड पर हमने बताया आपको कि 1720 में जजिया को अंततः समाप्त कर दिया गया। One of the most important question कि जजिया को अंततः किसने समाप्त किया, तो आंसर हो जाएगा मोहम्मद शाह ने समाप्त किया जजिया को अंतिम रूप से। आगे बढ़ेंगे, इससे पहले समझेंगे कि यदि ऐसा अटैक हो, इस बात को ध्यान से समझिएगा कि यदि आपको पता है कि आपकी परीक्षा जून में होनी है, जुलाई में होनी है, अगस्त में होनी है, दिसंबर में होनी है, और आपके मन में ये हो कि आने दो एग्जाम देख लेंगे, बहुत देखें एग्जाम एक और देख लेंगे, ऐसे नहीं होता है। एग्जाम के आने से पहले आपने क्या तैयारी करी है इस पर डिपेंड करेगा कि आप एग्जाम में क्या देखेंगे। वक्त है सत्रह सौ उनतालीस का और जगह है हरियाणा का करनाल। ईरान से आया हुआ नादिर शाह पूरी सेना लेकर के आता है। लाहौर, अमृतसर, जालंधर, लुधियाना होते हुए जब वो बढ़ता है, दिल्ली के लाल किले में बैठा हुआ मोहम्मद शाह, जिसे इतिहासकार रंगीला कह रहे हैं, उसे सूचना मिलती है कि नादिर शाह हमला करने आ रहा है। कहता है आने दो, देख लेंगे। क्या ही देखोगे आप। करनाल में आर्मी से जो युद्ध होता है, मुगली आर्मी से, इस आर्मी को बुरी तरीके से रौंदते हुए नादिर शाह दिल्ली के लाल किले में पहुंचता है और वहां से तख्ते ताउस में लगा हुआ कोहिनूर हीरा भी निकाल करके ईरान ले जाता है। ऐसे में ये जो करनाल का युद्ध है, इतिहास में एक डिसिसिव बैटल जिसे, जिसने यह प्रूफ कर दिया कि हिंदुस्तान का बादशाह इतना कमजोर हो चुका है कि वो अपने लाल किले को भी सुरक्षित नहीं रख सकता है, और ये बात भारत के तमाम क्षेत्रों में फैल गई। सत्तावन दिन तक दिल्ली में नादिर शाह रहता है, इमेजिन करिए जरा। और सत्रह में अहमद शाह अब्दाली भी भारत पर आक्रमण करता है। नादिर शाह के आक्रमण की हम बात करें सत्रह की, तो इसमें एक खास बात क्या थी जरा वो समझने की कोशिश करिएगा कि जो अवध के फाउंडर थे सादत खान, इन्हें ऐसा लग रहा था कि हमें सपोर्ट करना चाहिए किसका, मुगलिया सल्तनत का, और इस कंडीशन में सपोर्ट नहीं मिल पाया तो 20 करोड़ की डिमांड करी गई थी इनसे, और उस स्थिति में जहर खा करके मरना पड़ा। जो नादिर शाह का सक्सेसर था, जिसे आप अहमद शाह कहते हैं, अहमद शाह, अहमद शाह को युग का मोती कहा गया। इसको टाइटल दिया नादिर शाह ने दुर्रे दुरानी, दुर्रे दुरानी टाइटल था, और कहा गया कि यह कोई युद्ध हारता नहीं है। इस उद्देश्य के साथ आप अभी पढ़ेंगे आगे कि अहमद शाह अब्दाली ने लगातार आक्रमण किए हैं भारत पर। अभी मैं सारे आक्रमण आपको पढ़ा रहा हूं, लेकिन एक बात तो तय है, करनाल के युद्ध में मिली हार के बाद मुगल बादशाहों का जो मोराल है वो बहुत डाउन हो चुका है। और अगला मुगल बादशाह आप देख सकते हैं सत्रह सौ अड़तालीस से चौवन तक कौन, अहमद शाह। इसके टाइम पीरियड पर अकेले अहमद शाह ने कुल पांच बार आक्रमण कर दिया, केवल इसी के टाइम पर अहमद शाह के समय में अहमद शाह अब्दाली ने कुल पांच बार आक्रमण कर दिया। अब सोचिए, कल्पना करिए, कुल आठ बार उसने आक्रमण किया था, लेकिन अकेले अहमद शाह के टाइम पर ही कुल पांच बार आक्रमण हो रहा है। और कहा जा रहा है कि अहमद शाह के समय में एक महिला राजमाता अधमबाई का प्रशासनिक कार्यों में बड़ा हस्तक्षेप था और उन्हें विला ए आलम की उपाधि भी दी गई थी। दो जून सत्रह सौ चौवन को मराठों की मदद से आलमगीर द्वितीय को मुगल बादशाह बनाया गया। अब जरा कंसर्न समझिएगा कि अहमद शाह हमला कर रहा है लगातार अहमद शाह के टाइम पर, और अहमद शाह को, माफ करिएगा, आलमगीर को सत्रह सौ चौवन में किसकी मदद से बादशाह बना रहे हैं, मराठों की मदद से। यानी कि मराठे और अहमद शाह अब्दाली एक दूसरे के दुश्मन तो हो ही गए, और जब दुश्मन हो गए इसका मतलब मराठे दिल्ली के बादशाहों के किंग मेकर बने हुए हैं। इसका मतलब मराठों को लग रहा है कि दिल्ली तो हमारी ही है, अब आगे बढ़ो कहां, अब आगे बढ़ो लाहौर की तरफ। और लाहौर की तरफ आप आगे बढ़ रहे हो तो उधर किसकी नजर है, अहमद शाह अब्दाली की। आगे बढ़ने नहीं देगा। सत्रह सौ इकसठ में आपको पानीपत में चैलेंज किया जाएगा और वहीं पर मराठों की हार होगी। समझ रहे हैं आप।
आलमगीर सेकेंड सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ। अहमद शाह ने इन्हीं के शासनकाल में दिल्ली पर अधिकार कर लिया और मथुरा को लूट लिया। इसी के समय मराठों ने भी दिल्ली को सीज कर दिया सत्रह सौ सत्तावन। अब देखिए, अहमद शाह और मराठे कॉन्फ्लिक्ट आकर के खड़ा है सत्रह सौ सत्तावन में और आप बहुत करीब पहुँच चुके हैं कहां, सत्रह सौ इकसठ के। और इधर अंग्रेज बहुत ही चालाकी से अपने धन को इकट्ठा करने में कहां बिजी हैं, बंगाल में। Battle of Plassey, Robert Clive अपनी आर्मी को मेंटेन करने के लिए करोड़ों रुपए की इकट्ठा करने की कोशिश में लगा हुआ है। इसी के शासनकाल में बंगाल में प्लासी का युद्ध लड़ा जा रहा है और मुगल बादशाह कोई सपोर्ट नहीं कर पा रहा है। हम आगे बढ़े उससे पहले हम अहमद शाह अब्दाली के कुल आठ आक्रमण आपको बता दें। ये फैक्ट शीट आपको मिली जाएगी और मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि इतना सिस्टमेटिक नोट्स आपको किताबों में बहुत कम मिलता है। हमने एक बहुत ही बेहतर कंपाइलेशन के साथ आपको ये प्रोवाइड किया है। आप इसे दो बार, चार बार, छह बार तब तक पढ़ें जब तक कि आपको मेमोराइज ना हो जाए, याद ना हो जाए। और ये कहानी जो मैं आपको बता रहा हूं, इसी कहानियों में कथन और कारण वाले सवालों का जवाब छुपा होता है, इसीलिए कहानी को बहुत ध्यान से सुनना है, समझना है। कहा जा रहा है कि <clears throat> सत्रह सौ अड़तालीस में मोहम्मद शाह के टाइम पर हमला हो रहा है, सत्रह सौ उनचास में अहमद शाह के टाइम पर, सत्रह सौ बावन में लाहौर का युद्ध, सत्रह सौ छप्पन, सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध, बहुत इंपॉर्टेंट, सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध। कौन हार रहा है? मराठों की हुई हार ने तय कर दिया कि हिंदुस्तान पर मराठा रूल नहीं होगा। सत्रह सौ इकसठ में जाटों के साथ विवाद, सत्रह सौ बासठ में पंजाब पर हमला और सत्रह सौ चौसठ से सत्रह सौ सड़सठ में पंजाब पर हमला, यानी कि सत्रह सौ अड़तालीस में पहला हमला और सत्रह सौ सड़सठ में आखिरी हमला, कुल आठ बार और अहमद शाह के टाइम पर पांच बार। अब बात करते हैं साथियों शाह आलम सेकंड की। सत्रह सौ साठ से लेकर के सत्रह सौ अट्ठासी तक जो पहला फेज है, शाह आलम के टाइम पर क्या क्या हो रहा है देखिए। शाह आलम अपनी ताकत को समझ चुके हैं। दिल्ली के लाल किले से लेकर चांदनी चौक तक सीमित मुगल बादशाह के टाइम पर बक्सर का युद्ध होता है। आप सबको मालूम है, हमने बताया बक्सर का युद्ध क्यों हुआ। ज्वाइंट आर्मी हार जाती है। मुगल बादशाह अवध के नवाब और बंगाल के अपदस्थ नवाब मीर कासिम की joint army British East India Company से हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौसठ को शुरू हुए बैटल ऑफ बक्सर में भयंकर हार का सामना करती है और अंग्रेजों को उधर इलाहाबाद की संधि के माध्यम से रॉबर्ट क्लाइव दीवानी राइट दिला देता है और उस दीवानी राइट से बंगाल, बिहार और उड़ीसा का टैक्स कलेक्शन पावर अंग्रेजों के फेवर में आता है और अंग्रेजों के पास पैसा आना शुरू हो जाता है। इसी बीच में सत्रह सौ इकसठ में पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों की हुई हार ने यह तय कर दिया कि अफगानी जो है वो अभी भी ज्यादा ताकतवर है मराठों से। सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि, सत्रह सौ सत्तर में हुए बंगाल में एक बहुत बड़े अकाल में यथासंभव मदद ना मिल पाने से बादशाह के प्रति नफरत का पैदा होना, सत्रह सौ इकसठ सत्रह सौ चौसठ में जाटों का विद्रोह करना और इसी समय अठारह सौ तीन में आप देखेंगे, चूंकि अठारह सौ छह तक रहेगा शाह आलम सेकेंड, तो अठारह सौ तीन में ही अंग्रेजों के हाथ में दिल्ली आ जाती है।
इसके बाद एक शासक जिसे आप अकबर शाह द्वितीय कहते हैं, 1806 से लेकर के 1837 तक। इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन बनता है मोटे तौर पर, वो ये बनता है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी, तो इसी ने दी थी, जिसे आप अकबर सेकेंड कहते हैं, याद रखिएगा इसको। इसके बाद बहादुर शाह जफर, जिसे हम लोग सेकेंड कहते हैं, बहादुर शाह जफर द्वितीय कहते हैं। इनके शासनकाल में आपके पास सिर्फ एक सवाल आता है कि दिल्ली के लाल किले में बैठा हुआ बहादुर शाह कुछ कर तो नहीं सकता था, लेकिन जब मेरठ से सैनिकों का जत्था पहुंचता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कि आप मुगल बादशाह हो, आप नेतृत्व करो, हम लोग लड़ाई लड़ेंगे और अंग्रेजों को हिंदुस्तान से भगा देंगे। ऐसे में शायद बादशाह के अंदर थोड़ी हिम्मत आती है, लेकिन कमजोर बादशाह नेतृत्व मजबूत नहीं कर पाता है और अंततः अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने में सफल होते हैं, क्योंकि भारतीयों में एकता की कमी थी, राजपूत राजाओं में या फिर भारतीय, अ, जो न-, जो राजा थे उनके अंदर अपने नेटिव प्लेस को बचाने की ज्यादा जद्दोजहद थी इसके जगह पर कि हम हिंदुस्तान को सिक्योर कर लें। ऐसे में मुगल बादशाह कुछ बहुत नहीं कर पाता है और उसे हार का सामना करना पड़ता है। अंग्रेजों ने उसे कहां भेज दिया, रंगून भेज दिया और वहीं पर उसकी मृत्यु हो गई आगे सोलह सौ बासठ में। चूंकि वो जफर के नाम से, यहां पर जफर है, जकर नहीं है, जफर है, है ना, ये जफर है। वो जफर के नाम से शायरियां लिखता था, कविताएं लिखता था, इसीलिए उसके नाम के साथ हमने बहादुर शाह जफर लगा दिया। और आप जानते हैं कि चूंकि दिल्ली में जो हुमायूं का मकबरा है, ये मुगल बादशाहों का शमशान घाट भी कहा जाता है, पांच मुगल बादशाहों को यहाँ पर दफन किया गया, वहीं पर इसको भी, मतलब वहां से इसको गिरफ्तार किया गया था, लेकिन भेजा कहाँ गया था, रंगून, और वहीं पर डेथ हुई, तो मकबरा भी कहां पर है, वहीं पर है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने क्या देखा कि सत्रह सौ सात से लेकर के हमने आपको पढ़ा दिया कहां तक, अठारह सौ सत्तावन तक। क्या क्या याद रखना है, जितना हमने कहानी सुनाई है वो कहानी याद रखनी है, जो हमने शीट में आपको फैक्ट्स दिखाए हैं वो फैक्ट्स याद रखना है, और किसी भी एमसीक्यू की बुक से उठा करके एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है, और साथ में जो इस वीडियो के बाद हम एमसीक्यू प्रैक्टिस की सीरीज देते हैं आपको, उसे जरूर देखना है ताकि आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाए, और मैप से सीखते रहना है, समझते रहना है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये बिल्कुल लेक्चर समझ में आया होगा और कुछ ऐसा नहीं होगा जो आपको परेशान करे। बावजूद उसके यदि हम लोग थोड़ा समअप करने की कोशिश करें तो यदि आपसे ऐसा पूछा जाए कि कारण क्या-क्या रहे हैं, तो देखिए, एक तो उत्तराधिकार का युद्ध हुआ है, उत्तराधिकार की जो लड़ाई होती है तो आपस में ही लोग टूटते हैं, कमजोर शासक रहे हैं, मुगल अमीरों का आपस में टूट जाना यानी कि पद के लिए आपस में लड़ जाना, टूट जाना, औरंगजेब की दक्कन की नीति एक कारण रही है, जागीरदारी या मनसबदारी की जो संकट क्रिएट हुई थी वो एक कारण रही है। तो ये सारे कारण रहे मुगल सल्तनत के टूटने के, टूट करके बिखर गई सल्तनत और अंग्रेजों का शासन अठारह सौ अट्ठावन से हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि modernhistory के अंदर जो हमने आपको ये जड़ में समझाने की कोशिश की है कि आधुनिक भारत की जड़ें कैसे मुगलिया सल्तनत के टूटने में हैं, अंग्रेजों को कैसे मौका मिल रहा है अपने आप को स्टैब्लिश करने में, ये आपको आसानी से समझ में आएगा। और इसके बाद जब आप ब्रिटिश एस्टेब्लिशमेंट समझना शुरू करेंगे तो आपको ये समझने के लिए बिल्कुल ही आसान हो जाएगा कि किस प्रकार से मुगलों ने मौका दिया था अंग्रेजों को अपने आप को स्टैब्लिश करने का। चाहे बैटल ऑफ प्लासी हो, बैटल ऑफ वांडीवास हो, कर्नाटिक वार हो, मैसूर वार हो, एंग्लो मराठा हो, एंग्लो सिख हो, कुछ भी आप जब पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगा कि मुगलिया सल्तनत में बैठा हुआ जो बादशाह है दिल्ली में, उसके पास तो सेना ही इतनी कमजोर है कि वो किसी की मदद ही नहीं कर सकता, चाहे बंगाल के नवाब की मदद करनी हो, कर्नाटक के नवाब की मदद करनी हो या पंजाब में मदद करनी हो, कहीं कोई मदद नहीं कर सकता है। That is the reason कि अंग्रेज एकदम से एक किनारे से सबको डिफीट करते हुए अपने आप को स्टैब्लिश कर लेते हैं। तो पूरी की पूरी बात आपको समझ में आएगी, बस इस लेक्चर की कंटिन्यूटी में बने रहिए और एंजॉय करिए सब्जेक्ट को। पढ़ाई इस नजरिए से करिए कि आपको ज्ञान चाहिए, सफलता उसमें निहित है। सफलता के पीछे या परिणाम के पीछे मत भागिए, कर्म के पीछे भागिए, आराम से फल मिलता रहेगा। यही सर्वोत्तम दर्शन है। नमस्कार, धन्यवाद।